आज के प्रतिस्पर्धी दौर में हर कोई अपने सपनों को पूरा करने की चाह रखता है। ऐसे में कई छात्र छात्राएं तमाम सपनों में से एक सपना होता है पीएस बनने का भी, पर सवाल उनके सामने उठ खड़ा होता है कि वो अपने इस सपने को साकार कैसे करें। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसी तरह के कई सवाल उनके जहन में उठते हैं, पर सही समय पर सही सूचना, जानकारी व मार्गदर्शन न मिल पाने की वजह से कई समस्याओं का सामना उन्हें करना पड़ता है। आज हम इन्हीं समस्याओं का हल बताते हुए इस विषय को समझेंगे कि पीएस की तैयारी कैसे करें। तो अगर आप यह सब जान गए तो आपको पीसीएस बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। नमस्कार, मैं कृतिका आप सभी का स्वागत करती हूँ Mission jpsc के यूट्यूब चैनल पर। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ आपको मिलती है झारखंड के किसी भी प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी जो आपको किसी भी परीक्षा में सफल होने में मदद कर सकती है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे सभी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। पीसीएस की परीक्षा के कुल तीन चरण होते हैं, जिनमें पहला, दूसरा व तीसरा चरण कुछ इस प्रकार है। सबसे पहला होता है प्रारंभिक परीक्षा, दूसरा होता है मुख्य परीक्षा और तीसरा होता है interview यानी साक्षात्कार। तो सबसे पहला प्रश्न कि प्रारंभिक परीक्षा को कैसे पास करें। पीसीएस परीक्षा के पहले चरण में दो पेपर की परीक्षा होती है, यानी paper one and paper two, जो दोनों ही जनरल स्टडीज और सीसेट के एग्जाम्स होते हैं। जो अभ्यर्थी प्रारंभिक परीक्षा को उत्तीर्ण कर लेते हैं उन्हें पीसीएस mains के परीक्षा में बैठने की अनुमति मिल जाती है। मुख्य परीक्षा कैसे पास करें, अब यह एक बड़ा सवाल आता है। तो पीसीएस के दूसरे चरण में नौ पेपर्स की परीक्षा होती है, जैसे compulsory Indian language, English, essay, general studies के one, two, three, four, five, six और सेवन ऑप्शनल होते हैं। इसी के साथ अभ्यर्थी को यह आज़ादी होती है कि वह अपनी परीक्षा के लिए किसी भी माध्यम का चयन कर सकता है जिस माध्यम में अभ्यर्थी की रुचि हो। इस परीक्षा को उत्तीर्ण कर लेने के बाद अभ्यर्थियों को पीसीएस की परीक्षा के आखिरी चरण यानी पर्सनैलिटी टेस्ट में बैठने की अनुमति भी मिल जाती है। अब यह साक्षात्कार आखिरी चरण होता है। पीसीएस के आखिरी चरण साक्षात्कार में अभ्यर्थी के व्यक्तित्व लक्षण को परखा जाता है। उनसे उनकी रुचियों, जनरल नॉलेज, करंट अफेयर्स और कुछ परिस्थिति से जुड़े सवाल पूछे जाते हैं और उनके उत्तरों के आधार पर उनका आकलन किया जाता है। रही बात पीसीएस की ट्रेनिंग की प्रक्रिया की, तो अभ्यर्थी द्वारा तीनों ही चरणों में सफलता को हासिल करने के तत्पश्चात पीसीएस की इक्कीस महीने की ट्रेनिंग करनी पड़ती है। यह training Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration से शुरू होती है और उसके बाद उन्हें बारह महीने के लिए जिला परीक्षण दिया जाता है। इस ट्रेनिंग को पूरा करने के साथ ही एक पीसीएस बनने का सफर समाप्त हो जाता है। अगर आप यह जान गए तो आप आईपीएस या पीसीएस बनने से आपको कोई नहीं रोक सकता।
pcs की तैयारी के लिए कौन सी किताबें पढ़ें? तो दोस्तों, जिन अभ्यर्थियों का सामान्य ज्ञान थोड़ा कमजोर है उनके लिए सर्वप्रथम यही सर्वोत्तम रहेगा कि वह छः से लेकर बारहवीं तक की एन सी ई आर टी की किताबों को जरूर पढ़ें। साथ ही करंट अफेयर्स के लिए प्रतिदिन अखबार को पढ़ें। कुछ अन्य किताब हैं जैसे certificate physical and human geography, Indian economy by Ramesh Singh, Indian art and culture by Ratan Singhania, brief history of modern India by Rajiv Ahir, Indian year book, current affairs की रेफरेंस किताबें, polity for civil services examination by Laxmikant. वहीं बात की जाए इसकी योग्यता की तो वह कुछ इस प्रकार होती है कि किसी भी विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री को प्राप्त किया हो, भारत का नागरिक होना अति आवश्यक है, किसी भी प्रकार के आपराधिक मामलों में शामिल ना हो और वहीं आयु सीमा इक्कीस वर्ष होनी बहुत आवश्यक है। बात की जाए अधिकतम आयु सीमा की तो वह कुछ इस प्रकार है। सामान्य वर्ग के लिए बत्तीस वर्ष की आयु, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए पैंतीस वर्ष की आयु, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतीस वर्ष की आयु, विकलांग वर्ष के लिए बयालीस वर्ष की आयु का होना आवश्यक है। अब यहाँ एक प्रश्न आता है कि पीसीएस बनने का सपना पूरा कैसे करें। ऊपर जो मैंने आपको सही जानकारी बताई है उनका पालन करते हुए एक पीसीएस पद का अधिकारी बनने के लिए बहुत परिश्रम की आवश्यकता होती है और उसी के साथ धैर्य, संयम, लग्न, हिम्मत की भी जो व्यक्तित्व के व्यक्तिगत गुणों से प्राप्त होती है। इस सपने को पूरा आसानी से किया जा सकता है और वह है खुद पर विश्वास का होना कि हाँ मैं कर सकता हूँ या हाँ मैं कर सकती हूँ। सोहन लाल द्विवेदी जी ने अपनी कविता से सही ही कहा है, लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। पीसीएस बनने के लिए इसी तरह के सकारात्मक विचारों का होना भी अति आवश्यक है, जो आपको एक सफल आईएएस या पीसीएस अधिकारी के पद तक पहुंचा सकता है और आपको अपना सपना पूरा करने में मददगार भी साबित होगा। तो यह थी हमारी आज की वीडियो, जिससे आपको यह तो समझ में आ गया होगा कि अगर आपने इन सभी इन्फॉर्मेशंस को ध्यान से सुना तो आपको पीसीएस बनने से कोई नहीं रोक सकता। इसी के साथ अगर आप भी जेपीएस की तैयारी कर रहे हैं तो प्रभात प्रकाशन लेकर आए हैं आपके लिए कुछ चुनिंदा किताबें जिनको आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप इन सभी किताबों को अमेजन और फ्लिपकार्ट से मंगवा सकते हैं। साथ ही स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप इन्हें ऑर्डर भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपसे फिर मुलाकात होगी Mission jpsc के यूट्यूब चैनल पर। तब तक के लिए नमस्कार।
आपकी jpsc परीक्षा की तैयारी को फास्ट ट्रैक पर लाने के लिए भारत का प्रसिद्ध पब्लिशर प्रभात प्रकाशन आपके लिए लाया है कंप्लीट बुक सीरीज। इसमें आपको मिलेंगी पेपर वन और पेपर टू की संपूर्ण गाइड बुक्स। ये किताबें हिंदी और इंग्लिश दोनों में तैयार की गई हैं। झारखंड सामान्य ज्ञान के लिए उपलब्ध है आईएएस डॉक्टर मनीष रंजन जी की झारखंड वस्तुनिष्ठ सीरीज, जिसमें है सात हज़ार प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। ये बुक भी इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल है। इसके साथ ही पेपर वन और पेपर टू के प्रत्येक विषय पर भी हमारी किताबें उपलब्ध हैं, जिनमें है टॉपिक वाइज सॉल्व पेपर्स। ये किताबें हैं लेटेस्ट सिलेबस पर बेस्ड और इनमें लास्ट ईयर सॉल्व पेपर भी आपको मिलेगा, हंड्रेड परसेंट एग्जाम रेडी होने के लिए आप पढ़ सकते हैं फिफ्टीन मॉडल सॉल्व पेपर्स। ये बुक इंग्लिश में भी अवेलेबल है, तो आज ही ऑर्डर करें अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या नज़दीकी बुक स्टोर से, क्योंकि इतनी सटीक किताबें आपको और कहीं नहीं मिलेंगी।